हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं कि how to choose a career, career को कैसे आप चुन सकते हैं, क्योंकि कैरियर ही ऐसी चीज़ है जो आपको गरीब से अमीर बना सकती है और आपको एक स्टेबल की ज़िंदगी दिला सकती है। इसलिए इस पर आपको नॉलेज लेना काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इस वीडियो को अंतिम तक ज़रूर देखें, आपको पूरा क्लैरिटी आ जाएगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है। खासकर वैसे लोग जो छात्र हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो पढ़ाई कर रहे हैं, जो कि अभी स्कूली डेज में हैं, उनको ये पता नहीं होता है और उनके माता-पिता भी उतने सक्षम नहीं होते हैं कि उनके बेटा बेटी क्या करें। तो इसी सब के मामले में हम आपको हेल्प करने के लिए आए हैं। मेरा ज़िंदगी का एक ही मकसद है, आप लोग एक अच्छे डायरेक्शन में जाएं और माँ बाप का नाम रोशन करें। तो इसी चीज़ के बारे में हम आज इस वीडियो के इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखना। ओके, तो सबसे पहली बात, कौन सा करियर चूज करना चाहिए। जब आप स्कूल डेज में पढ़ रहे होते हैं तो आपका रिपोर्ट, ग्रेड रिपोर्ट मिलता है, उसमें आपको पता चलता है कि हम किस सब्जेक्ट में अच्छे हैं, किस सब्जेक्ट में अच्छे नहीं हैं। वहाँ पर तो आपको फिफ्टी फोर्टी स्टूडेंट के बीच में ही कम्पीट करना होता है एक स्कूल के अंदर, लेकिन आपको उस समय पता नहीं चलता है कि बाहर में कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है। इसलिए सबसे पहले क्यों बोला जाता है कि अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट, अच्छे अच्छे कॉलेज, अच्छे अच्छे स्कूल में पढ़ने के लिए, क्योंकि वहाँ पर फैकल्टी उस अंदाज में पढ़ाते हैं, उस उस लेवल का पढ़ाते हैं ताकि आप जो भी करियर में करना चाहते हैं, जो भी जॉब लेना चाहते हैं, उससे रिलेटेड आपको पढ़ाया जाता है। आपको कम क्लास से ही आपको पढ़ा दिया जाता है कि हम हाँ, हमारा स्टूडेंट कैसे परफॉर्मेंस करे आगे, ताकि कंपटीशन में जब बैठे तो बाकी लोग से भी कम्पीट करके आगे निकल जाए। तो जब आप स्कूल डेज में, जब आप ग्रामीण इलाका के स्कूल में पढ़ते हैं, आप घर से नज़दीक पढ़ते हैं, तो आपको ये माइंड सेट नहीं रहता है। बस आपके दिमाग में यही बात घूमते रहता है कि बस हमको चालीस पैंता-, चालीस पैंतालीस पचास स्टूडेंट के बीच में ही कम्पीट करना होता है और आप उसी अंधेरे में रह जाते हैं। लेकिन जब आप एलेवन में घुसते हैं, जब ट्वेल्व में घुसते हैं, तो आपको उस समय बायोलॉजी ले लेते हैं, उस समय आप मैथ्स लेकर आगे पढ़ते हैं। आपका मोटिव ये रहता है कि हमको इंजीनियर बनना है या डॉक्टर बनना है। कोई कोई स्टूडेंट है कि वो चाहता है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट बने, कोई चाहता है कि हम साइंटिस्ट बने, तो उस लेवल, उस सब्जेक्ट को लेकर चुनकर आगे बढ़ना चाहता है। और बाकी दुनिया में क्या चल रहा है, हमारे देश में क्या चल रहा है, कौन सा ट्रेंड चल रहा है, हमारा फ्रेंड किस लाइन में जा, जा रहा है, उसको देखा देखी लेकर वो चल जाता है और वो अपना टैलेंट को वहीं पर बंद कर देता है, टैलेंट को वहीं पर दबा देता है। और उनको पता नहीं चलता है कि हम जो चीज़ देखा देखी लेकर आगे बढ़ रहे हैं, उसमें मेरा इंटरेस्ट एक भी नहीं है, लेकिन फिर भी मेरा फ्रेंड जो लिया है उसी को देखकर हम ले लिए। ये सबसे बड़ी गलती करती है आज के सोसाइटी में, ये मानसिकता हो गया है सारे छात्र को। तो हम ऐसे छात्र को बताना चाहते हैं कि आप लोग ये चीज़ गलती कर रहे हैं, आपको अभी भी समय है, बदल जाइए। हम ये कहना चाहते हैं कि अपने टैलेंट को देखिए, आप जो सब्जेक्ट दे रहे हैं आपका पढ़ाई में मन लग रहा है कि नहीं लग रहा है, आपका एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी क्या है, आप क्या एक्स्ट्रा करते हैं, आपको किस चीज़ में मन लगता है। मतलब कोई कोई होता है कि कंप्यूटर में ज़्यादा मन लगा कर पढ़ाई करता है तो उसको कंप्यूटर साइंस लेकर आगे इंजीनियर की पढ़ाई करना चाहिए। कोई कोई होता है कि बायोलॉजी में ज़्यादा उसको अच्छा लगता है, मतलब चीर फाड़ करने के लिए शरीर को उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट लगता है, तो उसको लेकर आगे बढ़ना चाहिए। जिसको ज़्यादा एक्टिंग करने का शौक़ होता है तो एक्टिंग कर एक्टिंग के लाइन में जाना चाहिए। लेकिन माता पिता का क्या होता है कि माता पिता चाहता है कि हमारा बेटा कैसे भी इंजीनियर बने, डॉक्टर बने। आप अक्सर देखते होंगे कि जो भी इंजीनियर बना वो इंजीनियर फील्ड में काम नहीं करके वो अदर जो उनका इंटरेस्ट था उस चीज़ में करते हैं। तो ये भी बात है, जब आप माता पिता के अकॉर्डिंग, माता पिता भी आपको ये दिशा नहीं दिखाता है कि आप नेगेटिव में जाएं, वो हमेशा चाहता है कि कुछ आप अच्छे कर पाएँ, इसलिए आपको वो बोला बोलते हैं कि आप इस लाइन में जाओ। इसलिए बच्चे इंजीनियर लाइन में चल जाते हैं, मेडिकल कर लेते हैं, लेकिन वहाँ से उनको पता चलता है कि वो तो मेरा इंटरेस्ट है ही नहीं, बस उनको ये पता होता है कि वहाँ से हम सिर्फ ग्रेड में सुधार आएगा। और वहाँ से कंप्लीट करने के बाद, इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के बाद या मेडिकल कंप्लीट करने के बाद वो अपना इंटरेस्ट पे काम करते हैं। और कोई कोई तो बहुत अच्छे सफल इंसान बन के दिखाते हैं कि वो यूपीएससी एग्ज़ाम करे करके वो दिखा देते हैं अपने माता पिता को कि हाँ इंजीनियर करके हमको अच्छे दिलवाएं। क्योंकि इंजीनियर करने के वक्त में आपको इतना मेहनत करवा दिया जाता है कि आप रूबरू हो जाते हैं कि कैसे मेहनत करनी है। इतने आप इस स्ट्रगल से झेलते हैं कि आपको एक आदत सी बन जाती है कि मेहनत कैसे करनी है। आप तो जानते ही हैं इंजीनियर करते समय आपको <laughs> एक दिन पहले ए, ए, पाँच दिन पहले आपको पढ़ना होता है और पास हो जाते हैं अच्छे स्कोर से। तो इस तरह के माइंड थॉट होने लगा है। तो हम ऐसे छात्र को कहना चाहेंगे कि आप जो भी चाहते हैं अपने ज़िंदगी में करना, उस चीज़ को कभी भी कर सकते हैं। बस ये माइंडसेट रखना चाहिए कि हमको अभी बस इंजीनियरिंग कर लेना है या मेडिकल कर लेना है, फिर उसके बाद जो आपको दिल चाहे वो चीज़ में आप जा सकते हैं। अक्सर ये बोला जाता है कि आ, हमको इंटरेस्ट नहीं है, हम मेडिकल क्यों करें, हम इंजीनियर क्यों करें। इंजीनियर करना, मेडिकल करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। आपको ये बैकअप मिल जाता है। अगर आप अच्छे पढ़ने में हैं तो आप बड़े बड़े कॉलेज में चल जाते हैं, वहाँ पर अलग अलग एक्टिविटी सेंटर होता है, वहाँ पर आपको क्लब भी होता है, वहाँ पर आप अपना परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं, अपना टैलेंट निकाल कर दिखा सकते हैं, अपना जो टैलेंट को बनाना होता है। सबसे पहली बात तो टैलेंट क्या होता है। टैलेंट कहने का मतलब ये होता है कि आप कोई भी चीज़ चुनते हैं, आपका इंटरेस्ट होता है, आप बे आ, मतलब बहुत सारे टाइम दे देते हैं, आपको पता नहीं चलता है कि हम मेहनत कर रहे हैं और आराम से आप मेहनत करते रहते हैं और डेडिकेशन के साथ, वही इंटरेस्ट के साथ, पैशन के साथ। तो ये टैलेंट है, वहीं से टैलेंट उभरता है। आप बड़े बड़े एक्टर, सेलिब्रिटी और स्टार प्लेयर्स, जो क्रिकेट प्लेयर्स है, फुटबॉल प्लेयर्स है, बहुत सारे प्लेयर्स को देखते होंगे कि वो टैलेंट उनके अंदर नहीं था। जब बच्चे जन्म लिया वो, वो उनके अंदर नहीं था, लेकिन जब पैदा हुआ, फिर चला, फिर देखा कि हमको इस लाइन में जाना चाहिए, तो वो शुरू से ही प्रैक्टिस करने लगा, शुरू से ही प्रैक्टिस करने लगा। जैसे कि आप रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो के बारे में जानते ही होंगे, वो बचपन से ही प्रैक्टिस करते रहा, बचपन से ही तेज़ दौड़ने की शक्ति प्राप्त की, मतलब जो भी प्रैक्टिस से ही की, मतलब पैशन था, इंटरेस्ट था, प्रैक्टिस की, जिसकी वजह से उनके अंदर टैलेंट आना शुरू हो गया, बाकी लोगों से यूनिक दिखना शुरू हो गया, क्योंकि उन्होंने मेहनत किया, खून पसीना बहाया, धूप था, अंधेरा था, फिर भी वो फुटबॉल लेकर चल जाता था नेट प्रैक्टिस करने के लिए। फिर वहाँ से उनको ये मेहनत, लेकिन लोग क्या जानते हैं कि सफल इंसान हो गया, वो ऐसे ही सफल इंसान हो गया, लेकिन उनके पीछे क्या मेहनत थी वो दिखने में चूक जाते हैं जो लोग इस तरह की बातें करते हैं। तो इसलिए आप बहुत सारे ये तो हम फुटबॉल की बात किए हैं, आप फुटबॉल क्रिकेट की बात कर लेते हैं। धोनी को देखिए, उनको फिनिशर बोला जाता है, क्योंकि उन्होंने उस परिस्थिति में, जो कि परिस्थिति काफ़ी गंभीर होता है, उस परिस्थिति में उन्होंने कूल रहना सीखा। कूल के नाम से भी उनको जाना जाता है। आप क्रिकेट खेल रहे हैं, आपको कॉन्फिडेंस लेवल लूज हो जाता है जब आप हार रहे होते, लेकिन धोनी क्या, धोनी का क्या बात था कि उन्होंने पिछला 2007, 2011 बहुत सारे वर्ल्ड कप जीते हैं, जिसकी वजह से उनके अंदर कॉन्फिडेंस हमेशा डेवलप रहा है। इसलिए उनको आज के दौर में बहुत सारे पब्लिक लोग उनसे प्यार करते हैं, उनका फ़ैन बना कर रखते हैं। आईपीएल में देखे ही होंगे, जहाँ पर भी जाते थे उनका नेट प्रैक्टिस देखने के लिए भी लोग हज़ारों की संख्या में आ जाते थे। उनका क्रिकेट मैच होता था, एक बार सिर्फ क्रीज पर देखना के लिए लोग काफ़ी शोर गुल मचा देते थे जब भी मैदान में आते थे। तो इस तरह का ब्रांड वैल्यू बन गया, उनका फेस वैल्यू बन गया, क्योंकि उन्होंने मेहनत की, इसलिए उन्होंने वहाँ से अपना टैलेंट दिखाया, बार बार प्रैक्टिस किया। ये सारे चीज़ पैशन को follow करते हुए, इंटरेस्ट की follow करते हुए उन्होंने यहाँ तक पहुँचा। आप एक्टर की बात कर लेते हैं, सलमान खान को कौन नहीं जानता है। सलमान खान ने इतने स्ट्रगल किया, आप जान ही सकते हैं उनके बारे में। उनको वीडियो लेने के लिए हर पब्लिक लोग, मीडिया लोग हमेशा पीछे पड़ जाते हैं, क्योंकि उनका भी रोज़गार चलता है। जो पिक्चर लेते हैं उनको देना होता है बड़े बड़े मैगजीन में, बड़े बड़े जगह पर पैम्पलेट सटवाने में, तो उनको अभी रोज़गार चलता है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी का अगर आप किसी को लेते हैं तो उनका भी फेस वैल्यू बढ़ता है और आपका भी रोज़गार चलता है। इस तरह की बातें होता है। जो बॉलीवुड में सबसे बस एक ही एक्टर है आज के तौर में, वो है सलमान खान। सलमान खान को सारे लोग जानते हैं, उनको चेहरा देखने के लिए काफ़ी लोग इंस्पायर होते हैं, मोटिवेट लेते हैं, क्योंकि उन्होंने स्ट्रगल किया, उन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया। उनका हिस्ट्री उल्टाइएगा तो आपको काफ़ी इंस्पिरेशन मिलेगा। तो इस तरह की सक्सेसफुल पर्सन को को आप मिलते हैं और देखते हैं तो आपको काफ़ी मोटिवेशन फील होता है। इसलिए आप अपने अंदर ये चीज़, ये कला आप विकसित करना चाहते हैं तो आपको आगे आना पड़ेगा, अपने टैलेंट को उभारना पड़ेगा। ये टैलेंट तभी आएगा जब आप मेहनत कीजिएगा, आप पैशन को follow कीजिएगा, आप इंटरेस्ट को follow कीजिएगा। ऐसे देखने से वीडियो काम नहीं चलेगा, आप ऐसे ही movie देखते रहते हैं इससे काम नहीं चलेगा। लोग क्या करते हैं, आप स्टूडेंट हैं, आपको क्या करना चाहिए, अभी फोकस करना चाहिए पढ़ाई पे। आप उतना तक पहुंच जाइए जैसे कि मतलब सवा सौ करोड़ है हमारे भारत देश में, तो लड़के लोग क्या करते हैं, पढ़ाई को छोड़कर किसी और को लेकर चल देते हैं। लेकिन उसको ये आ, मतलब हम सलाह देना चाहते हैं कि पहले आप पढ़ाई मुकम्मल कर लीजिए, इंजीनियर कम से कम कर लीजिए या मेडिकल कर लीजिए या कोई डिग्री कर लीजिए, ताकि ये आपका बैकअप बना रहे। और इसके बाद जो आपको इंटरेस्ट लगे, जो आप मतलब खून पसीना करके आप मेहनत करना चाहते हैं, उसमें सफल होना चाहते हैं, तो वहाँ से आप कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो ऐसे करके आगे की तरफ बिना फ्रस्ट्रेशन डिप्रेशन का शिकार होते हुए उन्होंने पैशन को follow किया और सफल इंसान आज के दौर में है। तो ऐसे चीज़ आपको देखना चाहिए, तो ये बात आपको दिमाग में रखना चाहिए। आप भले ही कुछ भी फील्ड में जाना चाहते हैं, लेकिन कम से कम मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको फुलफिल कर लेनी है, क्योंकि सवा सौ करोड़ है, सवा सौ करोड़ काफ़ी सफल इंसान तो बन नहीं सकता है, उसमें से कुछ लड़के लोग या लड़कियां लोग सफल इंसान बन सकता है। तो इस तरह के आपको क्राइटेरिया फुलफिल करना है। तो इस तरह की बातों को आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। और आपको अगर सफल इंसान बनना है तो अपने टैलेंट को, टैलेंट पे काम करते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।